हेलो दोस्तों, आज हम करेंगे एक्सरसाइज इंट्रोडक्शन ऑफ 6.3, क्लास नाइन्थ है और चैप्टर हमारा चल रहा है lines and angles. इस चैप्टर को, इस एक्सरसाइज को शुरू करने से पहले हमें दो थ्योरम्स की प्रूफ की जरूरत पड़ेगी। बाकी थ्योरम्स का प्रूफ हम करके आए हैं प्रीवियस वीडियोस में। तो ये जो हमारा थ्योरम है ये कहता है कि prove that sum of all the interior angles of a triangle is 180 degree. Book में ऐसा नहीं लिखा है, but this is the complete statement a theorem should have. ठीक है, सो हमने क्या लिखा है, मैंने एक ट्रायंगल बना लिया है और मुझे ये प्रूव करना है कि angle A plus angle B plus angle C is equal to 180 degree. ठीक है, और गिवन में क्या है, a triangle ABC with interior angles angle A, angle B and angle C. Required to prove क्या है, angle A plus angle B plus angle C is equal to 180 degree. अब जैसा मैंने हमेशा बताया है, गिवन भी लिख लिया, रिक्वायर्ड टू प्रूव भी लिख लिया। प्रूव से पहले अब मुझे कुछ कंस्ट्रक्शन चाहिए, तो मैं कंस्ट्रक्शन लिखूंगा। ध्यान दीजिएगा, मैंने एक लाइन लगाई है P और Q in such a way that PQ is parallel to BC। तो मैं कंस्ट्रक्शन लिख लूंगा यहां पे, construction draw PQ parallel to BC that passes through point A. ठीक है जी। सो अगर मैंने ये लिख लिया है तो यहां पे मैं angles बना लूंगा, बड़े ध्यान से देखिएगा। ये इंटीरियर angles इसीलिए मैंने मेंशन कर दिया है, इंटीरियर एंगल ए है, तो ये वाला जो एंगल है वो ए है। यहां पे मैं वन लगा दूंगा और यहां पे मैं टू लगा दूंगा। ठीक है, ओके। अब मैं यहां पे लिखूंगा प्रूफ में, बहुत ध्यान से बड़े आराम से देखिएगा। Since PQ is parallel to BC, क्यों? बाय कंस्ट्रक्शन। ठीक है, तो देयरफॉर ये देखिए angle one is equal to angle B नहीं हो गया और angle two is equal to angle C नहीं हो गया, angle one is equal to angle B and angle two is equal to angle C. Why alternate interior angles. ठीक है, सो क्लियर है, कोई दिक्कत है नहीं है अभी तक। अच्छा, तो आप ये देखिए, नाउ Angle 1 plus angle A plus angle 2 is equal to 180 degree. यहां मैं लिख दूंगा, अ, because PAQ is a line. Why? By construction. ठीक है जी, आपको पता चल ही रहा होगा क्योंकि हमने कंस्ट्रक्शन की है। तो therefore angle 1 plus angle A plus angle 2 is equal to 180 degree. ठीक है, लीनियर पेयर नहीं लिखेंगे, ये हैं स्ट्रेट लाइंस angles क्योंकि दो से ज्यादा एंगल हैं, स्ट्रेट लाइन angles. ठीक है, तो ये हो गया जी हमारा। अब आप ये देखिए कि अगर मैं इसको इक्वेशन 1 दूं और इसको इक्वेशन 2 दूं तो फ्रॉम मैं लिख सकता हूं यहां पे from 1 and 2 angle A plus angle B plus angle C is equal to 180 degree. क्यों? क्योंकि एंगल ए की जगह पे, एंगल 1 की जगह पे यहां बी आ जाएगा, ए तो है ही है, एंगल सी, अ, जो किसको रिप्लेस करेगा, 2 को रिप्लेस करेगा, तो ए बी सी नहीं बन गए। ठीक है, तो यही तो हमें प्रूव करना था। तो यहां मैं लिख सकता हूं hence proved that the sum of all the interior angles, hence यहां लिख लीजिए, hence it is proved that the sum of all the interior angles of a triangle is 180 degree. I hope that is clear to you. कोई परेशानी होनी नहीं चाहिए। अब हमारे पास नेक्स्ट थ्योरम जो है, ये आप पॉज करके जरूर नोट कीजिएगा अच्छे से, ठीक है, और उसके बाद हम नेक्स्ट थ्योरम करेंगे। नेक्स्ट थ्योरम हमारी ऑफ कोर्स 6.8 है। तो हमारी थ्योरम है कि if a side of a triangle is produced then the exterior angle so formed is equal to sum of the two interior opposite angles. मैं यहां पे ये बता दूं कि जब भी आपको ये थ्योरम प्रूव करनी है तो यहाँ पे बच्चों को ये बहुत कंफ्यूजन आती है कि सर अब इसका रीजन इतनी बड़ी थ्योरम लिखनी है, तो जिनके भी छोटे नाम होते हैं मैं बता देता हूं। जैसे ऊपर वाली थ्योरम आप लिखेंगे, अब जहां भी, अ, आप तीनों angles का सम 180 डिग्री लिखेंगे किसी भी ट्राइंगल का, तो साथ में आप रीजन देंगे angle sum property of a triangle. इसी तरह से जब यहाँ पे कहीं पे भी ये इतनी बड़ी थ्योरम यूज होगी तो आप लिखेंगे एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी, ठीक है, क्योंकि ये जो थ्योरम है ये एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी को शो करती है। अब मैं आपको ये प्रूव करना बताता हूं, NCERT में इसका प्रूफ है नहीं है, सो ध्यान से देखिएगा और सीखिएगा भी। चलिए देखते हैं। सबसे पहले क्योंकि एक्सटीरियर एंगल है तो मैं यहां पे एक लाइन लगा देता हूं, अपना एक ट्रायंगल छोटा सा एक ड्रॉ कर लेते हैं। इस लाइन को मैं एक्सटेंड कर लेता हूं, ध्यान से देखेंगे, ठीक है। और यहां ए बी सी और यहां पे डी आ जाएगा, ठीक है। ये लाइन एक्सटेंड हो गई, वन टू थ्री फोर, ये आ जाएंगे हमारे पास, ठीक है। अब थ्योरम जो है हमारे पास ये 6.8 है, इसे प्रूव करने जा रहा हूं मैं। गिवन क्या है, ठीक है, आपको थ्योरम 6.8 नहीं लिखनी, आपको लिखना है प्रॉपर पूरी स्टेटमेंट एक बार जो कि गिवन है, और मैं बोल भी चुका हूं वो, ठीक है। गिवन क्या है, अ ट्रायंगल ए बी सी, ठीक है, when BC is produced to point D, ठीक है, where A angle ACD is the exterior angle of triangle ABC। अच्छा, ये सिर्फ उन बच्चों के लिए है जो ये सीखना चाहते हैं, तो मैं बता दूं कि अगर मैंने इस लाइन को एक्सटेंड किया तो एंगल ये वाला ACD इसका एक्सटीरियर एंगल हो गया। अगर मैं इस लाइन को एक्सटेंड करता, ध्यान दीजिएगा, अगर मैं इस लाइन को एक्सटेंड करता तो ये वाला जो एंगल है ये एक्सटीरियर एंगल बनता और इसके और इसके सम के बराबर होता। अभी एंगल 4 जो है मुझे ये प्रूव करना है कि एंगल 1 प्लस एंगल 2 जो इसका लीनियर पेयर है उसको छोड़ के जो बाकी दो angles हैं उन्हें हमें आ, सम में प्रूव करना होता है। अभी हम करेंगे, इट्स जस्ट कि कुछ बच्चे क्यूरियस होते हैं, मैं इसलिए बता रहा हूं। अगर मैं इस लाइन को एक्सटेंड करता तो ये वाला एंगल जो आ जाता ये एक्सटीरियर एंगल होता और वो वन प्लस थ्री के बराबर होता। तो आप आइदर विच वे आप कर सकते हैं। अभी मैं रिक्वायर्ड टू प्रूव में, क्योंकि मैंने नेमिंग ऑफ दी angles कर दी है, तो रिक्वायर्ड टू प्रूव में मैं लिखूंगा, ठीक है, कि angle A plus angle B is equal to angle A C D. ये प्रूव पहले तो मैंने पूरा प्रॉपर लिख दिया, ठीक है। अब ये जो नेमिंग है ये सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व करने तक ही सीमित रहती है ताकि हमें हेल्प रहे और बार-बार लिखना ना पड़े। अब आप इस वीडियो को पॉज कीजिए, ये फिगर वगैरह ड्रॉ कर लीजिए, सारा कुछ लिख लीजिए, उसके बाद हम प्रूव करते हैं अगले पेज पर चल के। लेट्स सी, ठीक है। अब मैं अगले पेज पर चल रहा हूं। ये देखिए, मैं हल्का सा यहाँ पे छोटा सा डायग्राम बना लेता हूं, ए बी सी और यहाँ पे डी था, वन टू थ्री और ये फोर, क्योंकि डायग्राम मेरा मेन डायग्राम तो पीछे बना ही हुआ है, ये सिर्फ मैंने अपने रेफरेंस के लिए बनाया है कि एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी मुझे प्रूव करनी है। अब आप देखिएगा ध्यान से, आ, <clears throat> मैं इस लाइन को पकड़ रहा हूं, आ, या मैं ऐसे लिखता हूं पहले प्रूफ में, in triangle A B C angle one plus angle two plus angle three is equal to one eighty degree. Why? Angle sum property. I hope आपको पता चल गया होगा, अभी पीछे ही तो करके आए हैं, और रीजन इसका इस तरह से लिखना है। एंगल सम प्रॉपर्टी लिख दी हमने, एंड और ऑफ कोर्स इसको मैं इक्वेशन वन मार्क कर सकता हूं। And since BD is a line, therefore angle three plus angle four is equal to one eighty degree. Reason आपके दिमाग में आ जाना चाहिए, अगर आ गया है तो अब मैं बता देता हूं। लीनियर पेयर, दो angles हैं ना, और यहां पे हैं ये और ये, तो लीनियर पेयर हो गए। इसको इक्वेशन टू दे लेते हैं। फ्रॉम वन एंड टू, देखिए ये भी वन एटी के बराबर और ये भी वन एटी के बराबर, तो इक्वेट हो सकते हैं। Angle one plus angle two plus angle three is equal to, oh sorry, angle three plus angle four. तो यहां पे मुझे एंगल थ्री लिख देना चाहिए, मैं थोड़ा क्लियर करके लिख देता हूं। तो एंगल थ्री, ठीक है जी, ये आ गया हमारे पास। अच्छा, अब आप ये देखिए कि एंगल थ्री इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, इसका मतलब इनको काटा जा सकता है। तो angle one plus angle two is equal to angle four, और यहां हम लिख सकते हैं hence it is proved that और पूरी थ्योरम की ये जो आपको गाथा है वो लिखनी पड़ेगी, ठीक है। मैं लिख नहीं रहा हूं क्योंकि वीडियो की लेंथ अननेसेसरीली लंबी हो जाएगी। I hope that's clear to you. दो थ्योरम्स थी, दोनों हमने प्रूव कर ली हैं, कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। अगर आपको फिर भी कुछ समझ नहीं आया, do get back to me. अब हम करेंगे एग्जाम्पल्स, लेट्स सी। चलिए जी, अब हम करते हैं एग्जाम्पल नंबर सेवन। सारा का मैंने आ, सारा डायग्राम बना लिया है। गिवन रिक्वायर्ड टू प्रूव, अब आप यहाँ रिक्वायर्ड टू फाइंड जो भी है आपको खुद लिखना है। मैं आपको बता देता हूं कि उन्होंने बोला है क्यूटी परपेंडिकुलर है इस पे, इसलिए ये वाला एंगल 90 डिग्री का हो जाएगा और ये वाला एंगल 30 डिग्री है। ये वाई ढूंढना है हमें, ये एक्स ढूंढना है और ये 40 डिग्री ढूंढना है। तो ध्यान से देखिएगा कि हम करने क्या जा रहे हैं। सीधा मैं सॉल्यूशन लिख रहा हूं क्योंकि प्रूफ तो हो नहीं सकता, रिक्वायर्ड टू फाइंड है। सॉल्यूशन में क्या है, in triangle P Q and R, P Q and R, ध्यान से देखेंगे, angle P plus angle Q plus angle R is equal to 180 degree. Reason आपको पता है, angle sum property of a triangle. कोई दिक्कत तो नहीं है आपको? ठीक है जी, बड़ा क्लियर है सारा कुछ। अच्छा, अब आप ये देखिए कि हमारे पास जो गिवन इंफॉर्मेशन है वो क्या क्या है। वो हमारे पास है कि ये सारा कुछ। इससे फायदा क्या है हमारे पास? फायदा अभी तो कुछ नहीं है, ठीक है। एक्स आना चाहिए था, तो अगर मैंने लिखना भी हो तो अभी तो मैं कुछ नहीं लिख सकता, तो इसको थोड़ी देर के लिए विश्राम देते हैं। अब मैं यहां लिखता हूं, ध्यान से देखेंगे, and in triangle T Q and R, तो यहां लिख लूंगा मैं। देखिए जहां भी दो एंगल, एक से ज्यादा एंगल बन रहे हो, मुझे पूरा लिखना चाहिए। जैसे मैं अभी आपको बता रहा हूं, एंगल क्यू टी आर, देखिए यहां पे ये वाला एंगल टी इस इन दोनों angles को सिग्निफाई कर देगा, इसलिए मैंने सिंपल बता ही दिया कि एंगल क्यू टी आर की बात कर रहा हूं मैं। Angle Q T R plus angle T R Q plus angle, यहां पे सिंपल are भी लिख सकता था मैं, ठीक है। तो मैं फ्लो में था तो मैंने लिख दिया क्योंकि ये सिर्फ एक ही एंगल को रिप्रेजेंट कर रहा है। और angle T Q R is equal to 180 degree. दोबारा से angle sum property of a triangle, ठीक है ना। हाँ, अब आप ये देखिए मैं वैल्यूज पुट करने जा रहा हूं। यहां देखिए, ध्यान से देखिएगा, क्यू टी आर 90 डिग्री, मैं आपको प्रॉपर रीजनिंग दूंगा। टी क्यू आर जो है हमारे पास एक्स है, सॉरी, प्लस ये जो आ जाएगा 40 डिग्री, ठीक है, इज इक्वल टू 180 डिग्री। यहां मैं रीजन आपको दूंगा, वो ध्यान से देखिएगा, because it is given that Q T is perpendicular on P R. I hope कि आपको ये चीज समझ आ गई है, ठीक है। ये गिवन है तो ये कर दिया मैंने x, ये 130 हो गया और इधर चला जाएगा, तो 130 180 माइनस 130, सो x is equal to 50 degrees आ गया, ठीक है। x 50 डिग्री आ गया हमारे पास, ये देखिए पूरा का पूरा 50 डिग्री है। अच्छा, अब ध्यान से देखिएगा, मैं जो आपको बात समझानी चाहता हूं, क्योंकि जो बच्चे नॉर्मली गलती भी कर जाते हैं वो बता रहा हूं। ये देखिए मैंने पी क्यू आर लिया, शुरू में ये वाला ट्रायंगल लिया था मैंने, जिसकी मुझे जरूरत ही नहीं है, तो आपको ये देखना चाहिए। देखिए मैं इसीलिए इसको लिखा था ताकि मैं आपको बता सकूं कि बाद में बच्चे ये काम कर जाते हैं, इसकी हमें जरूरत ही नहीं है। हमारे पास ये 50 डिग्री आ गया, और अब आप अगर इस ट्रायंगल को देखेंगे तो ये वाला एंगल, अगर आपके दिमाग में एंगल सम प्रॉपर्टी है तो ये वाला एंगल इज इक्वल टू ये वाला प्लस ये वाला। देखता हूं मैं आपको बताता हूं, देखिएगा ध्यान से। यहां पे मैं आपको बता दूं कि अगर मैं ट्रायंगल पी एस आर को कंसीडर करूंगा, ठीक है, NCERT में इस, अ, एक्सप्लेनेशन के साथ नहीं बताया गया है, सो ध्यान से देख लीजिएगा। Now in triangle P S R, तो यहां आ जाएगा angle Y is equal to angle S P R plus angle R, ठीक है। तो आर क्या आया है या एक्स क्या आया है, ये देखिए। अब मैं लिख लूंगा Y, Y is equal to ये जो हमें है दिया ये 30 डिग्री का है और ये एक्स है, यहां पे आप लिख लीजिए और angle R is equal to 50 degree, ऐसे लिख लीजिए, plus 50 degree is equal to 80 degrees, ठीक है। सो एक्स की वैल्यू हमारे पास आ गई थी 50 डिग्रीज और वाई की वैल्यू आ गई है हमारे पास 80 degrees. And I hope that's clear to you, कोई भी परेशानी नहीं होनी चाहिए। अगर आपको फिर भी कोई डाउट आएगा do ask me, I am always there for you. दूसरी बात यह है कि अब हम करेंगे एग्जाम्पल नंबर 8। बच्चों ये एग्जाम्पल जितनी ज्यादा मुश्किल है उससे कहीं ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैं आपको ये चीज बोलूँगा कि अगर आप इस एग्जाम्पल को 10 बार भी ट्राई कर लेंगे और पूरा लॉजिकली समझ के कीजिएगा तो आपको ज्यादा हेल्प रहेगी। I hope that's clear to you जो मैं बोल रहा हूँ। और अब हम करेंगे एग्जाम्पल नंबर 8। बहुत सारे आराम से, बहुत सारा काम है इसमें, बहुत आराम से हमें पढ़नी चाहिए ये एग्जाम्पल, और फिर भी कोई इशू आएगा just do let me know, ठीक है। चलिए अब करते हैं example number 8। Let me draw the figure and write some important information, और फिर हम करेंगे एग्जाम्पल नंबर 8। उतनी देर आप भी पढ़ लीजिए और गिवन और रिक्वायर्ड टू प्रूव जरूर लिख लीजिएगा। चलिए जी, आ गए हैं हम अपनी the most important example 8 of this chapter, ठीक है। गिवन क्या है कि फिगर वैसे आपको देखी गई होगी, लेकिन मैं फिर भी थोड़ा सा बता देता हूं कि ट्रायंगल एबीसी है, एक ट्रायंगल हमारे पास एबीसी है, एबी को एक्सटेंड किया ई तक, एसी को एक्सटेंड किया डी तक, ठीक है। और ये जो बीओ है ये बाइसेक्टर है इस एंगल का। बाइसेक्टर का मतलब कि फिर ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल हो गए। इसी तरह से ओसी जो है बाइसेक्टर है एंगल बीसीडी का, इसका मतलब एंगल 3 और एंगल 4 इक्वल हो गए। जस्ट मैं आपको बता रहा हूं, इंफॉर्मेशन तो हम बाद में लिखेंगे ही। हाउएवर गिवन क्या है, जो मैंने बोला है वो सारा कुछ गिवन है। आप देख सकते हैं कि triangle ABC, AB, AC are produce to E and D respectively. उसके बाद फिर मैंने दूसरा गिवन लिखा है BO and CO are the bisectors of angle CBE and BCD respectively. BO and CO meet at O. Required to prove क्या है मेरे पास कि ये सारी चीजें 90 माइनस हाफ ऑफ BAC। तो BOC मतलब ये देखेंगे, थोड़ा सा देख लेते हैं। BOC मतलब एंगल O, ठीक है, angle O is equal, equal to 90 minus half of BAC। तो अगर मैं रफ में थोड़ा सा लिखूं तो मुझे ये प्रूव करना है कि angle O is equal to 90 minus half of X, ठीक है, या फिर ए, जो भी आपको ठीक लगे। ये सिर्फ मैंने रफ में बताया आपकी सहूलियत के लिए। अब आप देखिएगा कि ये क्वेश्चन वैसे बहुत ज्यादा लंबा क्वेश्चन है, लेकिन इसको, इसकी लेंथ को छोटा कैसे करना है वो देखते हैं। प्रूफ, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। Since, since OB is the bisector of, ध्यान आप प्लीज ध्यान से समझिएगा, मैं बार बार कह रहा हूं, OB is the bisector of angle CBE ये गिवन है मुझे। Therefore angle one is equal to angle two और ठीक है angle C B E is equal to, चलिए और नहीं लिखते हैं इसको, थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर देते हैं ताकि आपको कोई परेशानी ना रहे। ठीक है, ये देखता हूं मैं, and angle C B E is equal to angle one plus angle two. ठीक है, ये देखिए angle C B E angle one plus angle two, ये आपके पास है। अब मैं क्या करूंगा, मैं ये लिख सकता हूं क्योंकि ये और ये इक्वल हैं, so it implies to angle C B E, और जो अंदर वाला एंगल है जो कि टू है, तो मैं लिख सकता हूं एंगल वन लिखा ही नहीं था, ट्वाइस ऑफ एंगल टू। ठीक है, क्योंकि अंदर वाला एंगल है, बाहर वाले एंगल का कोई रोल नहीं है, तो ध्यान दीजिएगा मैंने अंदर वाला एंगल लिखना है, ये आपको अच्छे से क्लियर हो जाना चाहिए। ठीक है, यहां फिर उसके बाद मैं लिखूंगा, ये चीज इंपॉर्टेंट है, सिमिलरली। अब मुझे बार-बार चीजों को लिखने की जरूरत नहीं है, सिमिलरली लिख के मैं लिख सकता हूं angle B C D is equal to twice of angle three. मैं दोबारा से फिगर में दिखाता हूं आपको, angle B C D is twice of angle three, क्योंकि ये बाइसेक्ट कर रहा था, ये और ये इक्वल थे, इसलिए मैंने सिमिलरली लिख दिया। आपको ये चीज क्लियर होनी चाहिए। ठीक है, अच्छा यहां पर तक हम आ गए हैं और I really don't think कि आपको कोई परेशानी हुई होगी इसमें। अब आप ये देखिए कि यहां मैं लिखूंगा since A E is a line, reason क्या है उसका गिवन है, फॉर्मेलिटी कर लेनी चाहिए। देयरफॉर एंगल ए बी सी, ये ई है, ठीक है, plus angle C B E is equal to 180 degrees. Why? Linear pair. ठीक है, ये लीनियर पेयर है। तो ए बी सी क्या है, वाई, और B C D, sorry C B E यहाँ पे जो है C B twice of angle two, तो मैं दोनों ही चीजें लिख सकता हूं, is equal to 180 degree. ठीक है, अगर आप चाहें तो आप बता भी सकते हैं कि फ्रॉम वन लिखना हो तो ठीक है, नहीं भी लिखेंगे तब भी चलेगा। अच्छा, अब आप ये देखिए कि मैं यहां लिख सकता हूं, देखेंगे ध्यान से देखेंगे, twice of angle two is equal to 180 degree minus y, it implies to, और उसके बाद मैं लिखूंगा Angle two is equal to one by two, one eighty minus Y, और angle three is equal to, oh sorry angle two, I am sorry, half of, ये अंदर चला जाएगा तो हाफ ऑफ 180 90 आ जाएगा। ये देखिए इसके साथ मल्टीप्लाई हो गया। अब यही चीज माइनस के बाद इससे मल्टीप्लाई हो जाएगी तो माइनस हाफ ऑफ वाई, ठीक है, तो वाई बाई टू लिख लेते या ऐसे लिख लेते, कोई फर्क नहीं पड़ा। तो एंगल टू कितना आ गया हमारे पास, 90 minus half of Y. Figure में देख लेते हैं कि ये वाला जो एंगल है 90 माइनस हाफ ऑफ वाई आ जाएगा। तो एंगल थ्री को भी मैं ऐसे लिख सकता हूं 90 माइनस हाफ ऑफ जेड, पक्की बात है लिख सकता हूं। तो आप ये देखिए इसको मैं वन दे दूंगा अब नाम, और मैं अगले पेज पे लिखूंगा similarly, similarly angle three is equal to 90 minus half of Z, ठीक है, और ये टू आ जाएगी हमारे पास। सो आई होप कि आपको कोई भी परेशानी यहां पे नहीं आनी चाहिए। अब मैं लिखूंगा इन ट्रायंगल BOC, BOC लिखा तो angle BOC plus angle BCO plus angle CBO is equal to 180 degree. क्यों? Angle sum property of a triangle, ठीक है। तो BOC क्या है? BOC तो चलो हमें प्रूव करना, तो इसे ऐसे ही लिख देंगे, angle two plus angle three is equal to 180 degree. इसे मैं इक्वेशन तीन दे दूंगा। अब मैं लिखूंगा from one two and three, from one two and three क्या आएगा जी? मैं वैल्यूज डालने जा रहा हूं। Angle BOC plus two की वैल्यू क्या थी? 90 minus half of Y plus 90 minus half of Z is equal to क्या आएगा? 180 डिग्रीज, ठीक है, फ्रॉम वन टू एंड थ्री। अब आप ये देखिए कि BOC के इक्वल मुझे प्रूव करना है तो मैं BOC के इक्वल रहने दूंगा 180 माइनस 90, ठीक है, plus y upon two minus 90 plus z upon two. तो 180 माइनस 90 माइनस ये तो चला गया, तो BOC is equal to ये, ये और ये तो खत्म हो गया, तो y by two plus z by two. लेकिन मुझे क्या प्रूव करना है, मुझे तो कुछ और प्रूव करना है। मुझे ये प्रूव करना है कि angle B O C is equal to half of ninety sorry ninety minus half of angle B A C. तो वो देखते हैं कि अब हमें वो क्या लेके आना है। अब देखेंगे हम ध्यान से। इन ट्रायंगल, यहां मैं लिखूंगा now in triangle A B C, ठीक है, angle A plus angle B plus angle C is equal to 180 degree. तो यहां लिख दूंगा मैं angle sum property of a triangle, ठीक है, और या मैं ये ऐसे भी लिख सकता हूं x plus y plus z is equal to 180 degree, ठीक है, one and the same thing, कोई दिक्कत है नहीं है। अब आपको बड़ा केयरफुल रहना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि हम कर क्या रहे हैं। अगर आप रिक्वायर्ड टू प्रूव पे ध्यान देंगे तो आपको पता चलेगा कि उसमें सिर्फ BOC है या फिर एंगल A है और कोई चीज नहीं है तीसरी। तो यहां पे हमारे पास तो ये चीजें एक्स्ट्रा हैं, ठीक है, एक x है और एक BOC है, इसका मतलब ये चीजें दोनों एक्स्ट्रा हैं या ये दोनों चीजें एक्स्ट्रा हैं, तो मुझे इनको थोड़ा सा क्या करना पड़ेगा, हटाना पड़ेगा। अब आप देखते हैं कि हम कर क्या रहे हैं, बड़े ध्यान से देखेंगे। यहां पे y by two है, तो यहां मैं एक काम और करूंगा, या रादर इसी तरफ कर लेता हूं, दोनों one and the same thing आप जैसे भी करेंगे। Dividing both sides by two, तो आप ये देखिए x by two, अगर मैं इसको टू से डिवाइड करूंगा तो ये हो जाएगा y by two plus z by two is equal to ninety degree, हो गया ना। अच्छा, अब आप ये देखिए कि इसकी वैल्यू कहां पे है, ये देखिए इसकी वैल्यू यहां पे है, तो इसको मैं फोर्थ इक्वेशन मानता हूं और इसको मैं फिफ्थ इक्वेशन मानता हूं। अब आप देखेंगे ध्यान से, फ्रॉम फोर्थ एंड फिफ्थ, तो x by two plus angle B O C is equal to 90 degree, ठीक है, वैल्यू पुट कर दी। B O C is equal to 90 minus x by two आ गया। ये भी क्लियर हो गया आपको। और x क्या है, एंगल बी ए सी। तो अब अगर आप अब ये देखेंगे कि आपको 90 minus half of B A C ही तो प्रूव करना था, तो आप ये देखिए कि angle B O C is equal to 90 minus half of angle B A C, hence it is proved. ठीक है, सो मैं दोबारा कह रहा हूं, ये क्वेश्चन लंबा है, बड़े ध्यान से समझने वाला है, कोई भी जल्दी मत मचाइएगा इसमें। और अगर आपको फिर भी कहीं भी कोई प्रॉब्लम आती है मुझसे जेन्युइनली पूछिएगा। Thank you so much for watching this video so patiently. Have a beautiful day ahead. Bye bye.